हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 Lesson 9 आधुनिक राज्य और जनकल्याण के बारे में पढ़ने वाले हैं। लेसन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसके अंदर में टोटल हम चार क्वेश्चंस को देखेंगे, कौन से कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपका बन जाता है कल्याणकारी राज्य का, कि कल्याणकारी राज्य है क्या, ठीक है। इसी से सेम सिमिलर एक क्वेश्चन बनता है जन कल्याण का, ठीक है। जन कल्याण है क्या, तो दोनों के आंसर ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर आप पढ़ोगे ना तो दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो आप अच्छे से आंसर इसका लिख सकते हो। यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन बनकर आता है दोस्तों, तो दूसरा क्वेश्चन बनकर आता है इंग्लैंड के अंदर में जो जन कल्याण की भावना आई, ठीक है, जन कल्याण का जो हुआ उसका अनुभव क्या था, एक्सपीरियंस क्या था, ये क्वेश्चन बन जाता है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे बनता है कि जर्मनी के अंदर में जन कल्याण भाव, जन कल्याण की जो, जो कल्याणकारी राज्य के लिए क्या नीतियाँ अपनाई गई, किस तरह के कानून बनाए गए, इसको लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। यहाँ पे चौथा जो क्वेश्चन बनता है जापान के अनुभव के बेस पे बनता है जन कल्याण राज्य को लेकर, ठीक है, कि किस तरह से केंद्रीकृत कल्याण जो व्यवस्था था उसको अपनाया गया, ठीक है, मतलब सभी लोगों तक समानता से अधिकार को पहुंचाना, ठीक है, सबका समान विकास करना, इन सब चीज़ों पर किस तरह से जोर दिया गया, इसको लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। तो यहाँ पे टोटल चार क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। आपका जो ये स्क्रीन पे आपको पीडीएफ दिख रही है, ये मैंने आपके IGNOU की साइट पे से डाउनलोड किया है, आप भी जाके डाउनलोड कर सकते हो। आपकी बुक ही है तो बुक से ही मैं डायरेक्ट आपको समझाने वाला हूँ, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको चीज़ें समझ में आए, और अपनी नोटबुक लेकर बैठिएगा जिससे जो चीज़ें मैं बताऊँ आपको उसको नोट डाउन कर सक कर सकें और अच्छे से नंबर पेपर के लिए अपनी प्रिपरेशन भी कर सकें, नोट्स भी बन जाए एक तरह से, ठीक है। और अगर आपको वीडियो वैल्यूबल लगती है दोस्तों तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूं कल्याणकारी राज्य या जन कल्याण की जो भावना है वो उत्पत्ति कैसे हुई, उसकी बना कैसे, तो 18वीं 19वीं 20वीं शताब्दी के अंतर में, ठीक है, अंदर में ये जन कल्याण की भावना उत्पन्न हुई। जन कल्याण एक अलग वर्ड हो गया, कल्याणकारी राज्य की भावना उत्पन्न हुई, हम ये मान के चलते हैं अभी, ठीक है। कब हुआ, तो 18वीं 19वीं और 20वीं शताब्दी के अंदर में, ठीक है। अब ये कल्याणकारी भावना है क्या, ठीक है। कल्याण मतलब होता है क्या, कल्याण मतलब सबका विकास करना, उद्भव करना, ठीक है। कल्याणकारी मतलब कारी मतलब एक योजना, एक ऐसा योजना लेकर आना। राज्य मतलब देश, ठीक है, यहाँ पे राज्य का मतलब देश है, राज्य का मतलब ये नहीं दिल्ली पंजाब हरियाणा, इसकी बात नहीं कर रहा मैं, राज्य मतलब यहाँ पे देश, एक देश के अंदर में कारी मतलब कानून, एक देश के अंदर में कानून लाना किस चीज के लिए, कल्याण के लिए। कल्याण मतलब क्या, विकास करना। ऐसा कानून व्यवस्था लाना एक देश के अंदर में जिससे लोगों का विकास हो, समान विकास हो, ठीक है, उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं, ठीक है। मतलब एक नीति बनाना जिससे जो गरीब तबका है ना वो भी बराबर में आ सके, तो उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं। सिंपल भाषा में समझने के लिए अगर आप गूगल करोगे ना कल्याणकारी क्या राज्य है, तो बड़ा सा अजीब सा डेफिनेशन आ रहा होता है, समझ में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, आपने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, पीछे इसके कारण समझ में आया, अदरवाइज नहीं आने वाला, ठीक है। ये कह सकते हो सिंपल भाषा में, ये आप समझो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। दूसरा वर्ड आता है हमारा कल्याण, जन कल्याण। जन मतलब क्या होता है, लोग, और कल्याण मतलब क्या, लोगों का विकास करना। जन मतलब लोग और कल्याण मतलब विकास करना। तो लोगों का जहां पर विकास हो या जिस नीति के थ्रू विकास हो वो जन कल्याण कहलाता है।
अब लोगों के विकास करने के लिए, ठीक है, कुछ तो हमें चीज़ें चाहिए होंगी ना, ठीक है। अब लोग जन कल्याण मतलब लोगों का विकास करना है, पर कैसे करोगे? तो भाई एक लोग रह रहा है, मतलब मान लो बहुत सारे लोग रह रहे हैं, ठीक है, लोग रह रहे हैं, तो उस जिस जगह पर रह रहे हैं उसको हम कहते हैं राज्य, ठीक है, राज्य एग्जाम्पल लेके चलते हैं। तो राज्य कहते हैं, तो राज्य भाई एक बंदा के लिए कानून बनाएगा नहीं, वो किसके लिए बनाएगा? जो भी कानून बनाएगा वो सभी लोगों के लिए बनाएगा, ठीक है। तो सभी लोगों के लिए बनाएगा तो सभी लोग आगे बढ़ेंगे ना। तो वो जो नीति बनाया, ठीक है, उसने जो नीति बनाया वो क्या कहलाया? कल्याणकारी राज्य की नीति कहलाई, और वही कल्याणकारी राज्य लोगों को आगे बढ़ा रहा है, प्रमोट कर रहा है, विकास कर रहा है, ठीक है, समझ में आता है। अब ये विचारधारा आई कैसे, सबसे पहले इसके बारे में बात करें तो दो विचारधारा उस समय 18वीं 19वीं शताब्दी के अंदर में दो विचारधारा सबसे ज़्यादा प्रचलित थी। एक विचारधारा क्या था? व्यक्तिवाद की विचारधारा थी, ठीक है, व्यक्तिवाद की विचारधारा थी जिसके अंदर में व्यक्ति का विकास कैसे हो, जन का विकास कैसे हो, इसके बारे में बात किया जा रहा था, ठीक है। ये दूसरी विचारधारा थी समाजवाद की, ठीक है। समाजवाद की विचारधारा आपने बहुत बार पढ़ी होगी। समाजवाद की विचारधारा जिसके अंदर में निजी संपत्ति को, ठीक है, नहीं रखा जाता है, ठीक है, समाज का सभी तख्ते तबके का समान अधिकार होता है, ठीक है, स्वतंत्रता की बात करते हैं, ठीक है, कोई निजी संपत्ति के अधिकार की बात नहीं करते हैं। तो इस तरह से समाजवाद, तो दोनों का समन्वय, दोनों का मिला जुला जो रुख था ना, वो कल्याणकारी राज्य के तौर पे देखा जाता है। इसका रीजन क्या था मिला जुला रुख का? अगर हम डायरेक्ट समाजवाद को अपना लेते तो भी जन कल्याण होता, क्योंकि वहां पे तो सबका समान विकास की बात कर रहा है, वहां पे कोई अमीर नहीं कोई गरीब नहीं, सब समान, ठीक है। अब मुकेश अंबानी का लड़का भी गवर्नमेंट स्कूल में जाएगा, मेरा लड़का भी गवर्नमेंट स्कूल में जाएगा, तो वहाँ पे तो समान। समाजवाद को क्यों नहीं अपनाया, वहाँ पे कल्याणकारी राज्य को क्यों बनाया? तो कई सारे रीजन थे इसके। एक रीजन जिसमें से आ जाता है कि बहुत सारी जो कंट्री थी वो शुरू से ही, स्टार्टिंग से ही पूंजीवाद की ओर जा रही थी। अब पूंजीवाद की ओर कैसे? जैसे मान लो सबसे बड़ा जो माना जाता है ना कल्याणकारी राज्य का उत्प्रेरक, या फिर वहाँ जब सबसे पहले जहाँ पे हुआ तो वह इंग्लैंड में हुआ, ठीक है। तो इंग्लैंड में हुआ तो इंग्लैंड में सबसे ज़्यादा पहले उद्योग क्रांति शुरुआत हुई सबसे पहले, ठीक है, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में ऑलमोस्ट। तो वहाँ पे पूंजीवाद को बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिल रहा था, तो वहाँ पे समाजवाद को जगह थी नहीं वहाँ पर अपनाने की। तो उसके कारण से उन्होंने क्या किया कि इन दोनों विचारधाराओं को मिलाकर एक कल्याणकारी राज्य व्यवस्था का एक नया मॉड्यूल ला के रख दिया लोगों के सामने और इसको अपनाया उन्होंने, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से ये चीज़ें चलती हैं। अब थोड़ा सा कल्याणकारी राज्य को और समझते हैं डीपली। और दोस्तों मैं ट्राई कर रहा हूँ आपको कि ईजी वर्ड में समझाऊँ आपको जिससे समझ में आए, क्योंकि बुक अगर आप लेकर बैठे हो, बुक पढ़ रहे हो आप, तो बहुत टफ है, ठीक है, कई सारे वर्ड्स इतने डिफिकल्ट है आपको समझ में नहीं आने वाला। आई होप सो जो मैं समझा रहा हूँ आपको वो एक आम बोलचाल की लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, ठीक है, जिससे आपको समझ में आए, दिक्कत ना हो, ठीक है। बाकी तो आप इसको पढ़ने के बाद, समझने के बाद एक बार बुक देख लोगे ना, तो वहाँ से आप अच्छे से समझ कर लिख सकते हो आगे, ठीक है, अच्छे नंबर ला सकते हो, ठीक है। चलो अब सबसे पहले हम कल्याणकारी राज्य के बारे में समझे। तो कल्याणकारी राज्य का ये मैंने बता दिया आपको कि किस तरह से विकास हुआ। कल्याणकारी राज्य को बनाने से पहले यहाँ पे मेन मोटिव रखा गया था, इसकी विशेषता के बारे में हम बात करें सबसे पहले तो।
कल्याणकारी राज्य की विशेषता क्या थी, तो इसकी तीन विशेषता आ जाती है। पहली विशेषता आ जाती है कि लोक कल्याणकारी नागरिकों का अधिकार है, ठीक है, जिसके अंदर में जो भी लोगों का विकास कर रहा है ना, ठीक है, जैसे केजरीवाल जी कहते हैं कि हम फ्री बिजली दे रहे हैं, ठीक है, मोदी जी कहते हैं हम फ्री अनाज दे रहे हैं, तो भैया आप दे रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं कि आप हमारे ऊपर मेहरबानी कर रहे हो, हमारा कल्याण हो, यही राज्य का मोटिव होता है, ठीक है, कल्याणकारी राज्य का मोटिव होता है। आप भारत को कल्याणकारी राज्य के तौर पर प्रमोट कर रहे हो तो उसका नीति यही है कि आप दोगे, ठीक है, वहां पे देने के बाद आपको हम सेलिब्रेट करें ये बड़ी बात नहीं है, ठीक है, आपने दिया वो भी कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि वो हमारा अधिकार था, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहा गया कि मतलब जो दी जाती है ना चीज़ें, वो क्या होता है, लोगों का कल्याणकारी राज्य के अंदर में अधिकार होता है, ठीक है। वहाँ पे मेन मोटिव क्या होता है कल्याणकारी राज्य का, गरीबी दूर करने का, ठीक है, गरीबी ना हो भाई, इसको दूर करने का मेन मोटिव रखा जाता है, ठीक है। नागरिकों की भलाई करने के लिए राज्य को उत्प्रेरित किया जाता है, प्रमोट उत्साहित किया जाता है, ठीक है। राज्य व्यक्ति की उन्नति के सहयोग प्रदान करे, अगर कोई बढ़ रहा है तो उसको आगे बढ़ने में मदद करे, ये काम होता है पहला विशेषता के तौर पे देखा गया, ठीक है। दूसरा यहाँ पे हम विशेषता की बात करें तो दूसरा विशेषता में कहा गया each for all and all for each, मतलब प्रत्येक सभी के लिए और सभी प्रत्येक के लिए राज्य का मेन मोटिव होना चाहिए। ऐसा कोई कानून नहीं बनाओ कि जिसमें एक ही तबके को फायदा मिल रहा है दूसरे तबके को नहीं मिल रहा है। और ये वाला जो पॉइंट है ना दोस्तों, मैं आप सभी से पूछना चाहता हूँ, आप जिस किसी भी राज्य में रहते हो, जैसे मैं दिल्ली में रह रहा हूँ, केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, आप कोई बिहार में रह रहा होगा, कोई पंजाब में रह रहा होगा, तो क्या आपका जो राज्य है, ठीक है, वो सच में इस पे वर्क करता है प्रत्येक सभी के लिए और सभी प्रत्येक के लिए, each for all and all for each, इसके ऊपर वर्क करता है या नहीं, ठीक है। कई बार मैं क्या देखता हूँ कि कई सारे रूल रेगुलेशन ऐसे बनाए जाते हैं जिसमें एक तबके को तो लाभ हो रहा है पर दूसरे तबके को उसके लाभ नहीं हो रहा है, ठीक है, या फिर वो दूसरे तबके को ध्यान नहीं दिया जाता, एक तबके पे देखा जा दिया दिया जाता है, ठीक है। तो क्या उससे आपके राज्य में ऐसा चीज़ें हैं क्या या नहीं, ठीक है, मुझे यस या नो में कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। I want to listen everyone's view, क्या है आप सभी के ओपिनियन जरूर जानना चाहता हूँ मैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे दूसरा, यहाँ पे राज्य कल्याणकारी राज्य की विशेषता क्या दिया गया कि भैया वो सभी के लिए वर्क करेगा, ये मेन दिया गया। लोक कल्याणकारी राज्य के अंदर में समाज तथा उसके अनुकूल भावना का विकास हो, ठीक है, समाज का विकास करने के लिए, ठीक है, जैसे मान लो कोई बंदा ना स्वस्थ रहना चाहता है, तो अगर वो नेगेटिव सोचता रहेगा ना तो कभी स्वस्थ रहेगा ही नहीं, या बीमार लोगों के साथ में बैठकर बीमारी वाली बात करेगा तो कभी स्वस्थ रह ही नहीं सकता। तो उसके लिए सबसे पहले क्या है कि पॉजिटिव वेव्स उसके अंदर में आए, ठीक है, पॉजिटिव उसके अंदर में जो विचारधारा है वो पॉजिटिव बने, तब वो जाकर आगे वो बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहा गया कि अनुकूल वातावरण देता है राज्य, उसके अंदर में एक अनुकूल विचारधारा, एक अनुकूल भावना होनी चाहिए, ठीक है, जिसके कारण से वो आगे बढ़ सके, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट ये हो जाता है आपका। तीसरा अगर हम बात करते हैं तो लोक कल्याणकारी राज्य के अंदर में क्या होता है, तीसरा दरिद्रता कहा जाता है ना, जो भूखमरी, गरीबी, निर्धनता, शोषण जो होता है, इन सबसे मुक्ति दिलाना तीसरा मेन मोटिव रखा जाता है, ठीक है, ये चीज रह जाता है। समझ में आता है यहाँ पे कल्याणकारी राज्य के बारे में। अब यहाँ पे थोड़ा सा जन कल्याण के बारे में भी हम पढ़ते हैं, ठीक है, कि जन कल्याण है क्या। तो जन कल्याण यहाँ जो ये टॉपिक था आपका जन कल्याण वाला, जन कल्याण है क्या, तो जन कल्याण के अंदर में कहा जाता है कि शोषण को लोगों को मुक्त करना, ठीक है, जो भी गरीब लोगों का शोषण हो रहा है, दरिद्र है, ठीक है, भुखमरी है, उन सबको मुक्त करना, सामाजिक स्तर पे लाना, उन सबको क्या करना, इक्वल स्तर पे लाना, बराबरी का हक देना, ठीक है, ये मोटिव रखा गया। और सभी लोकतांत्रिक देश के अंदर में ये सबसे ज्यादा प्रचलित रहा, ठीक है, जो कल्याणकारी की भावना है ना वो प्रचलित रहा, एक तरह से राजनीतिक मुद्दे के तौर पर बन गया। केजरीवाल जी की क्या कहते हैं कि भैया मैं दिल्ली जैसा बनाऊंगा, दिल्ली के अंदर में क्या किया उन्होंने, फ्री पानी दिया, फ्री बिजली दिया, उन्होंने किसी तबके को नहीं देखा कि ये भैया ये वाला अमीर है ये गरीब है, सबको एक बराबर मतलब जो था उस हिसाब से दिया, ठीक है। बट फिर भी कहीं ना कहीं नीतियाँ जो हैं वो रहती हैं, प्रभावित रहती हैं, हर जगह पे कहीं कहीं ना रहती हैं, और वो फ्री वाला क्या रियली सही है या नहीं है वो भी एक रहता है, ठीक है। तो आप ये चेक करो सक्षम कौन है, सक्षम कौन नहीं है। सक्षम जो नहीं है उसको फ्री दो, दिक्कत नहीं है, पर जो सक्षम है उसको फ्री दोगे तो वो बेकार है। बहुत सारे मेरे आसपास में ही है, वो गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, उनको अच्छी खासी सैलरी मिल रही है, या फिर प्राइवेट बिजनेसमैन है, उनको अच्छी खासी सैलरी मिल रही है, पर उनके घर में डोमेस्टिक मीटर लगा हुआ है बिजली का, आप उसको अब बिजली फ्री आ रहा है, फ़ायदा क्या है यार उसका, बंदे को तो सक्षम हो दे सकता है, वो डेढ़ दो लाख रुपए की पार्टी थ्रो कर सकता है मंथली, ठीक है, तो वो बिजली बिल तो आपका तीन चार सौ रुपये दे ही सकता है, पर आप उसको ही फ्री दे रहे हो तो ये बेकार हो जाता है, ठीक है। पर जो सक्षम नहीं है उसको दो, उसके लिए हम सेलिब्रेट करेंगे, आपको हाँ मानेंगे कि हाँ आपने किया, ठीक है, तो वो चीज़ें यहाँ पे आ जाती हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये लोक कल्याणकारी की भावना के अंदर में आ जाता है। यहाँ पे ना खैरात, खैरात मतलब क्या होता है कि जैसे जो बांटते हैं ना फ्री में, भंडारा करवा रहे हैं, दान दे रहे हैं, वो खैरात कहलाता है। तो खैरात की भावना को प्रमोट करना, ये सब भी इसके अंदर में आ जाता है कल्याणकारी भावना के अंदर में, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन था, मैंने शायद बहुत बड़ा बता दिया, इसका ही सारा पॉइंट्स आपके नीचे वाले क्वेश्चंस में भी यूज होने वाले हैं, बट थोड़ा थोड़ा मैं आपको थोड़ा सा और बताता हूँ जिससे आपका ये क्वेश्चंस का पूरा बन सके, ठीक है, समझ में आए, ठीक है। थोड़ा सा रफ कर लेते हैं पहले। यहाँ पे जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो इंग्लैंड वाला आ जाता है कि खैरात से कल्याण तक इंग्लैंड का अनुभव, ठीक है, कि इंग्लैंड में क्या अनुभव रहा खैरात का, ठीक है, उसको लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे बनेगा बिस्मार्क वाला, जर्मनी का, ठीक है, जर्मनी के अंदर में कल्याणकारी राज्य का क्या अनुभव रहा। और चौथा क्वेश्चन यहाँ पे बन जाएगा जापान का, ठीक है। तो यहाँ पे चार टॉपिक हैं। अब देखो इंग्लैंड की बात करें, इंग्लैंड के अंदर में कि इंग्लैंड की विचारधारा क्या था, अनुभव क्या था खैरात को लेकर, तो इसके अंदर में क्या आता है दोस्तों कि इंग्लैंड के जब हम बात करते हैं कि इंग्लैंड में सर्वप्रथम ये व्यवस्था आई, ठीक है, अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में ये व्यवस्था इंग्लैंड के अंदर में स्टार्ट हो चुकी थी जन कल्याण की। पर ये जन कल्याण की नाम से नहीं जाना जाता था, इसको खैरात कहा जाता था, खैरात, ठीक है, खैरात की व्यवस्था। खैरात के अंदर में क्या होता था कि लोगों को दान देना। तो इंग्लैंड में देखा गया कि भैया लोगों को दान देना ये तो पहले से ही चल रहा है, प्रचलित है पहले से ही, और इसका दान देंगे तो लोग आगे बढ़ेंगे। बट लोगों ने इसको व्यवसाय बनाया। कैसे? जैसे मान लो एक भिखारी को आपने भीख दिया, वो भिखारी कैसे है, वो भिखारी कैसे मानोगे उसे?
अगर वो शरीर से सक्षम नहीं है काम करने में तब हम उसे भिखारी मानते हैं, तब वो भीख को डिजर्व करता है, समझ में आता है, ठीक है। पर अगर वो हट्ठा कट्ठा, चार हाथ पैर वाला एकदम हट्ठा कट्ठा बंदा है, हाथ पैर से एकदम जिम वाला बंदा है, उसको अगर भीख दे रहे हो तो, तो डिजर्व ही नहीं करता ना। तो इंग्लैंड में ये चीज़ें नोट की जाने लगी कि बंदे ना खैरात का जब से शुरुआत किया गया तो जो लोग काम करने के बजाय भीख मांगने लगे, ठीक है। तो फिर यहाँ पर रूल बनाया गया, एलिजाबेथ के द्वारा एक रूल बनाया गया, कानून लाया गया, poor for all act for act poor act करके ऐसा कुछ रूल रूल लाया गया जिसके अंदर में गरीबों को किस तरह से आगे बढ़ाया जाए, इक्वल लाया जाए, इसके बारे में बात किया जाने लगा। फिर क्या किया गया, जो हट्टे कट्टे थे, सक्षम थे, ठीक है, काम करने में, अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी चलाने में, उनको कोड़े बरसाए गए, भैया तुम काम करो, रोजगार दे रहे हैं हम, तुम्हें नौकरी दे रहे हैं, तुम काम करो, ठीक है, ज़बरदस्ती काम पर भेजा जाने लगा। और जो असक्षम थे उनको खैरात की भावना प्रमोट किया जाने लगा। अब खैरात यहाँ पे दो तरीके से बांटे जाने लगी। जैसे भारत के अंदर में क्या होता है, कई सारे जो लोग हैं, आप अगर मैं अक्सर कई सारे मंदिरों के पास से आता हूँ तो लोग वहाँ पर विंटर में कंबल बांट रहे होते हैं, नेकी की दीवार करके बनाई होती है कई जगह पर, जहाँ पे लोग अपने जो आपका यूज्ड जो चीज़ें हैं जो आप यूज़ में नहीं ला रहे हो, जूते चप्पल कुछ भी, तो ले जाके वहाँ रख दो, को, कोई यूज़ वाला बंदा वो उठा के लेके चला जाता है, पहनता है अपना, ठीक है। तो इस तरह की जो भावना है वो हर बार गवर्नमेंट ना करके लोग भी करते हैं, ठीक है। तो खैरात की भावना लोगों के द्वारा भी प्रमोट किया जाने लगा, ठीक है, समझ में आता है इस तरह से। तो ये दरिद्रता की भावना, जो दरिद्रता थी ना लोगों के अंदर में, उसको अलग करना, उसको पृथक करना, उसको बढ़ा हटाना, इसके कारण से खैरात की भावना लाई गई। जो भूखमरी लोगों के अंदर में शोषण जो हो रहे थे चीज़ों का, ठीक है, तो उसके कारण से यहाँ पे खैरात की भावना प्रमोट किया जाने लगा। खैरात पर वर्ड अच्छा नहीं लगता था, उसके कारण से इन्होंने क्या किया, कल्याण का वर्ड अच्छा ये यूज़ किया। ऐसा नहीं है कि वर्ड अच्छा नहीं लगता था, ये बोलने वाली बात है, ठीक है, मतलब चीज़ें वही हैं, उसको पॉलिटिकली जो राजनीतिक वर्ड था, राजनीतिक जो मतलब एक पॉलिटिकल वर्ड था, वो कल्याण, जन कल्याण की भावना रखी गई, ठीक है, समझ में आता है। राहत से सेवाएं तक, मतलब वहाँ पे किस तरह से सेवाएं दी गई, राहत की कार्य की गई, वो यहाँ पे बात हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप बिस्मार्क की बात करो, बिस्मार्क की जर्मनी के बारे में हम बात करते हैं, जर्मनी के अंदर में किस प्रकार से रहा, ठीक है। तो जर्मनी के अंदर में बिस्मार्क के जन कल्याण की भावना, उसने कई सारी योजनाओं में, सामाजिक योजनाओं में सुधार किए। जो जर्मनी के अंदर में सामाजिक योजनाएं थी उसमें सुधार किए। पहले पर स्टार्टिंग में बिस्मार्क की आ, अंदर में जन कल्याण की भावनाएं नहीं थी, पर उनके नीतियों में भी दिखता नहीं था जन कल्याण का। पर उन्होंने जब पॉलिटिकल स्पीच में जन कल्याण का, लोगों के गरीबों के भलाई के बारे में बात करने लगे, समान अधिकार के बारे में बात करने लगे, ठीक है, तो उसके बाद से वहाँ पे जो नीतियाँ में परिवर्तन आया और वो जन कल्याण की भावना के ओर मतलब इंडिकेट करने लगा, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ से जन कल्याण की भावना की बात होती है, जहाँ पे श्रमिकों को भी भर्ती का काम, भर्ती देना, मतलब सेना में समान अधिकार देना, ये सब आने लग जाता है।
स्वास्थ्य सुविधाओं को इम्प्रूव करना, शिक्षा को इम्प्रूव करना, सेना में भर्ती देना, ठीक है, कारखानों में काम करने का समय तय करना, बच्चों के लिए घंटे तय करना, कितने घंटे कर सकते हैं काम बच्चे, ठीक है, और कृषि के ऊपर में नए नए कानून व्यवस्था बनाना। तो इस तरह से जो चीज़ें चलने लगी ना वो यहाँ पर दिखाता है जर्मनी के अंदर में बिस्मार्क का जो नीति थी वो जन कल्याण की भावना का, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से हो जाता है। तीसरा हमारा जो यहाँ पे चौथा क्वेश्चन आ जाता है जापान के अनुभव का, जापान वाला। तो जापान का अगर हम बात करते हैं तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जापान वाला। तो जापान वाले के अंदर में कहते हैं कि कल्याणकारी योजनाओं का कार्यान्वयन किया गया, जिसके अंदर में गरीब शहर मतलब शहरी गरीबों को देखभाल करना, ठीक है, समृद्ध व्यापारी का खैरात बांटना, जो समृद्ध लोग थे व्यापारी थे वो खैरात बांटने लगे, ठीक है, गरीबों को विकसित किया जाने लगा, देखभाल किया जाने लगा, ठीक है। जैसे हमारे भारत के अंदर में भी एक योजना लाई गई थी जिसके अंदर में जो सांसद होते थे, ठीक है, एमपी होते थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते थे, वो कई जगहों को गोद लेते थे, कई जगहों को गोद लेते थे और बोलते थे कि मैं इसको बहुत ज़्यादा इंप्रूव करूँगा, बट वो मुझे कुछ टाइम के बाद ना दिखना बंद हो गया और किसने क्या लिया उसका अपडेट नहीं आता। जैसे अब गवर्नमेंट ने कोई नीति लाए ना, जैसे अब हर एमपी को कुछ पैसे मिलता है कि वो अपने इस पैसे को खर्च करे, तो जिस तरह एक आम इंसान का होता है ना बजट कि ये खर्च हुआ नहीं हुआ और सबको पता चलता है कि यार इसका ये ख़राब हो गया, उसी तरह से ना लोगों तक लाना चाहिए उस बात को भी, पब्लिश किया जाना चाहिए, न्यूज़पेपर में छपवाना जाना चाहिए कि ये हुआ। जैसे शेयर मार्केट के अंदर में होता है ना एक नॉर्मली कि किसी कंपनी में कुछ चेंजेस हुआ ना तो शेयर मार्केट से भी सीधा कहता है कि भैया अगर आप कुछ चेंजेस कर रहे हो ना तो न्यूज़पेपर में डालोगे, सोशल मीडिया पे आप डालोगे इसके बारे में, ये नहीं कि आप अंदर अंदर छुपा के रख लिए और आपका शेयर बढ़ रहा है घट रहा है, लोगों को पता नहीं चल रहा, आपके शेयर होल्डर्स को पता नहीं चल रहा कि आपकी कंपनी में चल क्या रहा है। तो इस तरीके से ना इन जो एमपीज होते हैं इनको भी करना चाहिए कि अपने लोकल न्यूज़पेपर के अंदर में ना आपने आपको जो पैसा मिला उसका कितना आपने यूज़ किया, ठीक है, बिना किसी बायस्ड के ना लिखे जाना चाहिए, ठीक है, जिससे लोगों तक पहुंच सके कि उसका जो नेता जो चुन के लाया है वो सच में कुछ काम कर रहा था या बस ऐसे ही है भाई, ठीक है। तो ये चीज़ें तो यहाँ पे आ जाता है। मैं शायद टॉपिक से भटक गया था, वापस से आते हैं अपने टॉपिक पर, जापान वाले में। तो नई नई योजना का शुभारंभ हुआ, ठीक है, कम्युनिस्ट जो सरदा भक्ति ये सब जो भी था ना, नियामू जो इनके नेता थे, ठीक है, राजा थे, नेता थे, उनके विचारों को आगे बढ़ाया गया, जिसमें घर से सुधार की नीति अपनाई गई, ठीक है, और राहत और गरीबी निर्धनता के खतरे से बाहर लाने की कोशिश की गई, और पश्चिमी जो विचारधारा था उसका प्रभाव देखा जाने लगा जापान के ऊपर में, ठीक है। राष्ट्रीय लक्ष्य कल्याण को रखा गया, ठीक है, जो मतलब नेशनल जो व्यू रखा गया, एम रखा गया कि कल्याण करना, लोगों को दूर करना है, गरीबी दूर करना है, ठीक है, मजदूरी मतलब मजबूती से उसको नियंत्रण करना है, ठीक है, इसके ऊपर में जोर दिया जाने लगा, ठीक है, निजी खैरात की बात की जाने लगी, ठीक है, राहत संबंधित विचारों का उद्भव हुआ, सार्वजनिक जिम्मेदारियां बढ़ने लगी, मतलब ना सरकार के साथ साथ लोग भी इसके अंदर में पार्टिसिपेट करने लगे। स्वास्थ्य और कल्याण की भावना अलग से मतलब मंत्रालय बनाएगा और उसके उसको बढ़ाया जाने लगा, ठीक है। तो इस तरह से फसलें खराब होने पर उनकी उपज को चावल खरीद कर लोगों में बांटना, जैसे मान लो कोई किसान का फसल खराब हो गया फसल खराब हो गया तो अब वो खाएगा कहाँ से, तो सरकार के द्वारा या राज्य के द्वारा क्या करना कि चावल खरीद कर या फिर जो भी फसल खराब हुआ वो बाजार से खरीद कर किसान तक पहुंचाना, ठीक है। इस तरह से कल्याणकारी की भावना लाई गई, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। यहाँ पे दोस्तों मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा है कि जिस राज्य में भी आप रहते हो आपके हिसाब से क्या वो कल्याणकारी राज्य है, ठीक है। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हाँ मेरा राज्य कल्याणकारी राज्य है, और अपने राज्य का नाम जरूर बताइएगा किस राज्य से है, ठीक है। मुझे लगता है मेरा जो दिल्ली राज्य है वो एक कल्याणकारी राज्य है। आपके हिसाब से क्या है अपना जरूर बताइएगा। और फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको समझ में आ रही है, अगर आपके लिए वैल्यूबल है और MA History का आप स्टूडेंट हो तो और भी इस तरह की वीडियोस आने वाली हैं बहुत सारी, ठीक है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो friends thank you watching me, thank you for listening me, bye, take care, all the best. इस चैप्टर के अंदर में टोटल चार क्वेश्चन थे, ठीक है, वो मैंने चारों करवाए हैं आपको। I hope so समझ में आया होगा और एकदम आम लैंग्वेज में है तो समझ में आना चाहिए, ठीक है। All the best, bye bye, take care.